Hey guys, welcome back to online study UK. Online study UK में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे जॉब्स के बारे में। जॉब्स यानी कि Ssc के थ्रू, ठीक है, कर्मचारी चयन आयोग के थ्रू दिल्ली पुलिस में आई हैं जो वैकेंसी, काफ़ी मात्रा में बल्क वैकेंसी हैं, तो आप भर सकते हैं। उसके बारे में आपको पूर्ण जानकारी हम दे रहे हैं इस वीडियो में, तो बने रहिए। और आ, अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दें और बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कर दें। आइए बात करते हैं वैकेंसी के बारे में, क्या-क्या योग्यता मांगी है, क्या-क्या मांगा है, ठीक है। तो ये है constable, constable executive male and female in Delhi police, ठीक है, वैकेंसी है 2020 में, ठीक है। Date of submission online application ये है 1 अगस्त 2020 से एक, अ, सात नौ दो हज़ार बीस, ठीक है। Last date of, time of receipt online application, last date जो है इसकी, ठीक है, लास्ट डेट जो है 7/9/2020 है, ठीक है, 7/9/2020 है। और last date and time for making online fee payment, last fee payment की डेट है 9/9/2020 है, ठीक है। Last date and time of जर्ने जनरेट offline चालान, जो offline चालान लगाना चाहते हैं उनके लिए 11/9/2020 लास्ट डेट है। और last date of payment through, ठीक है, payment through challan during working hours of bank 14/9/2020 है, ठीक है। Last date of computer based examination, जो date of computer based examination है वो है कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन प्रस्तावित जो है 27/11/2020 से 14/12/2020, 14 दिसंबर तक होगा एग्ज़ाम, ठीक है। 27/11 से 14/12/2020 तक एग्ज़ाम होगा, ठीक है। तो इसके बाद देखते हैं इसमें जो वैकेंसियां हैं, इसका जो पे, पे स्केल है, पे स्केल इसका जो है इक्कीस सात सौ से उनहत्तर एक सौ है, जो ग्रुप सी लेवल का होता है, ठीक है। और ग्रुप सी लेवल का होता है। तो पोस्ट टू के बारे में देखते हैं, पोस्ट टू वैकेंसी कितनी है। तो टोटल जो वैकेंसी हैं, टोटल वैकेंसी हैं पाँच हज़ार आठ सौ छियालीस वैकेंसी हैं टोटल, ठीक है, जिसमें अनरिजर्व के लिए अट्ठाईस सौ एक, ई डब्ल्यू एस के लिए पाँच सौ तिरासी, ओ बी सी के लिए ग्यारह सौ तैंतीस और एस सी के लिए दस सौ सैंतीस और एस टी के लिए तीन सौ दो वैकेंसियाँ इसमें हैं, ठीक है। जो Constable एक्सी मेल है, ठीक है, मेल है अनरिजर्व में सोलह सौ इकतीस। ये वैकेंसी चार्ट है, आप देख सकते हैं किस किस में आपके लिए वैकेंसी है करके, ठीक है। इसके बाद देखते हैं नेशनलिटी, नेशनलिटी हर किसी में चाहिए, ठीक है। Candidate must be citizen of India, ये तो रहता ही है, ठीक है। एज लिमिट, एज लिमिट की बात करें तो हम 18 से 25 ईयर, ठीक है, 18 से 25 इसकी एज, एज लिमिट है, 18 से 25, ठीक है। जिसमें कैंडिडेट का जो जन्म है दो सात दो उन्नीस सौ पचानबे से, दो सात उन्नीस सौ पचानबे से एक जुलाई 2002 के बीच में हुआ होना चाहिए कैंडिडेट का जो बर्थ है, ठीक है। इसके बाद आरक्षण का है, आरक्षण वालों को है जो पाँच ईयर है, तीन ईयर रिलैक्सेशन है सेम, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट बात करेंगे हम, ठीक है, जो format of certificate and process of certificate तो सेम ही है, ठीक है। जो अंतिम तिथि है लास्ट नौ नौ को, उस डेट तक हमारे जो सर्टिफिकेट है वो सभी हमें प्रेजेंट करने पड़ेंगे उस डेट को, ठीक है। क्वालिफाई हमें करने चाहिए वो, ठीक है। जो इसेंशियल क्वालिफिकेशन की बात आती है, ठीक है, क्वालिफिकेशन की जो बात आती है वो है सात नौ दो हज़ार बीस को, ठीक है। हम जो क्लोजिंग डेट है सात नौ दो हज़ार बीस को, उस डेट तक online application की जो डेट है उस डेट तक हमें योग्यता पूरी करनी है, ठीक है। तो इसमें क्या है कि सबसे पहले है ten plus two senior secondary passed recognised board, ठीक है। Educational qualification in relaxable eleventh pass ये है। तो इसमें क्या चाहिए, टेन प्लस टू चाहिए, ठीक है, एक तो टेन प्लस टू चाहिए और दूसरा है जो दिल्ली पुलिस के सन, दिल्ली पुलिस में हैं उनके सन वगैरह जो हैं या मतलब अन्य चीज़ें हैं तो उनके लिए कुछ थोड़ा रिलैक्सेशन है। तो उसके बाद आता है दूसरा कि male candidate must pass valid driving licence, ठीक है। जो मेल कैंडिडेट हैं उनके पास क्या होना चाहिए, एक वैलिड ड्राइविंग लाइसेंस हो जाए, एल एम वी यानी कि मोटरसाइकिल, मोटरसाइकिल का लाइट मोटर व्हीकल और का होना चाहिए, दोपहिया या फोर व्हीलर जो भी हो चल जाएगा, ठीक है। तो आजकल बाइक का सबके पास रहता ही है लाइसेंस और लर्निंग नहीं चलेगा, लर्नर लाइसेंस नॉट एक्सेप्टेबल, ठीक है, पहले से ही होगा तब आपके पास हो पाएगा। तो कैंडिडेट हो हैव द, और ये चाहिए हमें नौ सात नौ दो हज़ार बीस तक से पहले पहले का, ठीक है। तो इसके बाद candidate who have the required essential qualification education qualification as per the stipulated date will be not eligible to need not apply, ठीक है। जो अगर योग्यता ये जो दी है वांछित योग्यता, अगर इसको पूरा नहीं करते हैं तो आप फॉर्म नहीं भरें, ठीक है, ऐसा कह रहा। तो इसके बाद बात आती है इसमें दोस्तों एक नई चीज़ है, नई चीज़ ये है कि incentive to NCC certificate holder. NCC certificate holder के लिए क्या है, सबसे अच्छी चीज़ ये है कि इनके लिए इस बार इंसेंटिव दिया गया है एनसीसी सर्टिफिकेट होल्डर्स के लिए, ठीक है। तो क्या क्या है, जो जिसके पास एनसीसी सी सर्टिफिकेट है उसमें जो इंसेंटिव या बोनस मार्क्स मिलेंगे वो है five percent maximum marks of examination, ठीक है। जो अधिकतम मार्क्स होंगे, जितने का भी एग्ज़ाम होगा उसका five percent marks NCC C certificate वाले को सौ का है तो पाँच मार्क्स है, ठीक है। तो एनसीसी बी के लिए थ्री मार्क्स हो गया, फ्री में मिलेंगे। एनसीसी ए सर्टिफिकेट के लिए टू मार्क्स मिलेंगे, ठीक है। इनमें से एक ही सर्टिफिकेट का बेनिफिट मिल पाएगा, जिसके बाद अगर सी है तो सी वाले को, सी वाले के पास ए बी सी तीनों होते हैं तो उसको पाँच परसेंट रिलैक्सेशन मिल जाएगा, ठीक है। इसके बाद हम बात करते हैं कैसे अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। अप्लाई करने के लिए हम आपको नीचे बताएंगे, पूरा फुल प्रोसेस बताएंगे अप्लाई कैसे कैसे करना है, पूरे एप्लीकेशन फॉर्म खोल के। तो एप्लीकेशन फ़ी की बात आती है तो एप्लीकेशन फ़ी कितनी है, ठीक है। फ़ी की बात आती है, फ़ी कितनी है, तो फ़ी है हंड्रेड रुपीज़ है, काफ़ी बहुत कम फीस है हंड्रेड रुपीज़। और एस सी एस टी वगैरह के लिए कोई फ़ीस नहीं है रिजर्वेशन कैटेगरी के लिए, ठीक है। और उनके लिए हंड्रेड रुपीज़ फ़ीस है, ठीक है, आप दे सकते हैं। और ये ऑनलाइन ऑफलाइन सभी पेड कर सकते हो आप, एस बी आई चालान से भी कर सकते हो और ऑफलाइन भी कर सकते हो, ठीक है। इसके बाद बात आती है exam centre. Exam centre regional region के हिसाब से हैं, कहाँ कहाँ Ssc के रीजन हैं वहाँ से भर सकते हैं आप। जैसे हम उत्तराखंड से हैं तो उत्तराखंड, उत्तराखंड का जो सेंटर है वो है नॉर्थ में आता है, नॉर्थ रीजन। नॉर्थ रीजन से दिल्ली, राजस्थान एंड उत्तराखंड, ठीक है। इसमें अलग-अलग सेंटर हैं, हरिद्वार, रुड़की, ये सब जगह एग्ज़ाम होगा इसमें, ठीक है। काफ़ी अच्छा एग्ज़ाम है ये, आप दे सकते हैं इसे, ठीक है। अन्य रीजनों के लिए भी है। और बात आती है scheme of examination. Scheme of examination क्या रहेगी, ठीक है। Scheme of examination, the examination will be consist of a computer based examination होगा, ठीक है। सीबीटी होगा, सीबीई होगा, तो फिजिकल एंडेचर होगा, फिजिकल मेजरमेंट भी होगा, P and M E M T, और followed by the medical examination. पहले कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होगा, फिर उसके बाद मेजरमेंट मतलब फिजिकल होगा और उसके बाद होगा मेडिकल, ठीक है। Marks score candidate computer based examination in conducted in multiple shift, ठीक है। अलग-अलग शिफ्टों में एग्ज़ाम होगा क्योंकि काफ़ी बच्चे रहते हैं इसमें, तो अलग-अलग शिफ्टों में मेरिट है, मेरिट बनेगी, ठीक है। उन्हीं में फाइनल मेरिट बनेगी मार्क्स, मार्क्स से और नॉर्मलाइजेशन स्कोर से ही बनेगी, ठीक है। The date of examination in the notice tentative, tentative है जो एग्ज़ाम डेट दी गई है, ठीक है, चौदह दिसंबर तक की, वो टेंटेटिव है, अभी चेंजेस भी हो सकती है, ठीक है। Computer based examination, computer based examination जो होगा उसमें क्या है, ठीक है। Computer based examination will be consist one objective type multiple choice paper होगा उसमें, ठीक है। हंड्रेड क्वेश्चन का एक मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन पेपर होगा जिसमें हंड्रेड मार्क्स का होगा वो, ठीक है। हंड्रेड मार्क्स का होगा तो उसमें आप भर सकते हैं। तो उसमें क्या क्या रहेगा, सिलेबस, सिलेबस की बात करें तो पार्ट ए, पार्ट ए रहेगा, part B, part C, part D, four part में रहेगा ये। पार्ट ए में जनरल नॉलेज, करंट अफेयर से संबंधित पचास क्वेश्चन रहेंगे जो पचास मार्क्स के होंगे, ठीक है। और रीजनिंग, रीजनिंग आएगी पार्ट बी में, ठीक है, ट्वेंटी फाइव मार्क्स का ये रहेगा, ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन भी रहेंगे ये, ठीक है। Part C numerical ability, mathematics आती है बेसिक, और इसमें फिफ्टीन मार्क्स का, ठीक है, फिफ्टीन मार्क्स और फिफ्टीन क्वेश्चन रहेंगे इसमें। और पार्ट डी में आएगा computer fundamental, computer fundamental, M S Excel, computer का बेसिक कंप्यूटर से संबंधित टेन क्वेश्चन और टेन, क्योंकि सिलेबस काफ़ी इजी है इसका तो आप कर सकते हैं इसे, ठीक है। इसके बाद बात करेंगे, ये हो गया नाइन्टी मिनट का होगा, ठीक है, यानी कि डेढ़ घंटे का। इसके बाद टोटल, और इसमें हंड्रेड क्वेश्चन होंगे, डेढ़ घंटे का होगा, का, टाइम भी काफ़ी मिल जाता है इसमें। और नेगेटिव मार्किंग होगी, ठीक है, negative marking point zero two five की नेगेटिव मार्किंग होगी, ठीक है। इसके बाद आप देख सकते हैं ये सिलेबस है, सिलेबस आप देख सकते हैं नोटिफिकेशन में, ठीक है। इसमें जो फिजिकल टेस्ट होगा मेल, मेल के लिए, ठीक है, मेल के लिए फिजिकल टेस्ट होगा। फिजिकल टेस्ट एग्ज़ाम होने के बाद जो मेरिट बनेगी उसके बाद होगा, ठीक है। और जो मैं जो पेपर का वो रहेगा वो टेंथ लेवल का रहेगा, मैट्रिकुलेशन लेवल का, ठीक है। फिजिकल जो होगा up to thirty year six minute जो है, जो एज रेस है, ठीक है, रेस हमें सोलह सौ मीटर रेस, ठीक है, सोलह सौ मीटर रेस सात में छः मिनट में पूरी करनी होगी। लॉन्ग जंप चौदह फीट है, ठीक है, लॉन्ग जंप भी है इसमें चौदह फीट, और हाई जंप है तीन फीट नौ इंच, ठीक है। तो ये हमारी इसमें तीन, तीन चीज़ें ही हैं, रेस है, लॉन्ग जंप है और वो है, ठीक है। बाकी फिजिकल चेस्ट है वगैरह देखते हैं। और इसमें जो हाइट है वो है एक सत्तर सेंटीमीटर, ठीक है, एक सौ सत्तर सेंटीमीटर है, और जिसमें पाँच सेंटीमीटर का रिलैक्सेशन हमें हिल एरिया वालों को मिलता है, ठीक है, जैसे गढ़वाली, कुमाऊनी, गोरखा, डोगरा आदि इनमें मिलता है, ठीक है। फाइव सेंटीमीटर एसटी कैंडिडेट के लिए भी है, और का केस ऑफ सन्स जो सर्विंग कर रहे हैं दिल्ली पुलिस में उनके बच्चों के लिए भी फाइव सेंटीमीटर रिलैक्सेशन है हाइट में, ठीक है। एक पैंसठ ही सा हाइट चाहिए, मतलब कुमाऊनी या गढ़वाली को, ठीक है, उत्तराखंड के लिए।
इसके बाद जो चेस्ट है, चेस्ट की बात करें तो चेस्ट चेस्ट 81 सेंटीमीटर चाहिए, तो 81 सेंटीमीटर चाहिए। इसके बाद जो रिलैक्सेशन है हिल एरिया वालों का, इसके लिए आपको हिल सर्टिफिकेट चाहिए। हिल सर्टिफिकेट होता है तो पाँच सेंटीमीटर जो रेजिडेंट ऑफ हिल एरियाज उनके लिए लिस्टिंग होता है, ठीक है। तो आपको 76 चाहिए, ठीक है। इसके बाद फिजिकल एंड्योर टेस्ट जो फीमेल कैंडिडेट के लिए है वो है 1600 मीटर रेस है जो आठ मिनट में पूरी करनी होगी। जो अप टू थर्टी थर्टी ईयर के अंदर वाले होंगे, जो अप टू अबव जो तीस से चालीस ईयर वाले होंगे वो होंगे नाइन मिनट में पूरी करेंगे, और चालीस साल से ऊपर वाले जो एक्स सर्विस वगैरह सर्विसमैन होंगे तो उनके लिए टेन मिनट चाहिए, ठीक है। लॉन्ग जंप दस फीट चाहिए महिलाओं के लिए और तीन फीट हमारी वो चाहिए, ठीक है। इसके बाद जो इसमें क्वालिफाई करेंगे इनको, those candidate who qualify the race will be eligible to appear the long jump. जैसे रेस क्वालिफाई करेंगे उसके बाद long jump and high jump, the long jump and high jump are to be the cleared any one of the three chance, three chance मिलेंगे हर किसी में, ठीक है, तो क्वालिफाई कर सकते हैं आप, ठीक है। रेस एक बारी होगी, ठीक है। इसके बाद स्टैंडर्ड जो फिजिकल मेजरमेंट फीमेल, ठीक है, वो है फीमेल के लिए हाइट जो है एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर, जबकि दो सेंटीमीटर का रिलैक्सेशन मिलेगा, यानी कि एक पचपन महिलाओं के लिए उत्तराखंड के यूके वालों के लिए होगा, ठीक है, और अन्य कश्मीर वगैरह के लिए जो भी है हिल एरियाज वालों के लिए, ठीक है। और ये है। इसके बाद बात आती है मेडिकल स्टैंडर्ड, ठीक है। Medical standard six by twelve without glasses eyes होनी चाहिए, फ्री फ्रॉम कलर ब्लाइंडनेस तो चलेगा ही नहीं, ठीक है। Without any correction like the wearing glasses of surgery, ये चीज़ें कंडीशन इसमें दी हैं, ठीक है। सामान्य कंडीशनें हैं, ठीक है। एडमिशन फॉर एग्जामिनेशन, जो एडमिशन फॉर एग्जामिनेशन आप फॉर्म भरोगे तभी एडमिशन एग्जामिनेशन के लिए हो पाएगा, और लास्ट डेट तक आप जल्दी से फॉर्म भर लें, बाद में साइड की दिक्कत रहती है तो आप भर सकते हैं इसे, ठीक है। और जो इसमें आपको the in addition the admission certificate, ठीक है, जब एडमिशन सर्टिफिकेट होगा तो mandatory carry the last list two passport size colour photograph चाहिए, original valid photo ID proof having the date of birth and printed on admission certificate, ठीक है, उसमें होना चाहिए। और इसमें क्या होना चाहिए, आधार कार्ड प्रिंट आउट या Aadhaar, voter ID card, driving licence, PAN card, passport वगैरह वगैरह, ये चीज़ें चाहिए, ठीक है। इसके बाद आपको बताते हैं डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, ठीक है। डॉक्यूमेंट में वो तो बात की बात है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन सबसे पहले एग्ज़ाम और फिजिकल, ठीक है।
सब कुछ जो जो आपने भरा होगा वो डॉक्यूमेंट चाहिए, ठीक है। Mode of selection, mode of selection पहले होगा requirement for consist computer based CBE होगा, फिर होगा फिजिकल एंड्योरेंस एग्जामिनेशन और मेजरमेंट टेस्ट होगा, medical examination, finally selected candidate merit बनेगी, ठीक है। जो एग्ज़ाम होगा, ठीक है, computer based exam will be conducted Hindi and English में, बोथ में होगा, हिंदी और इंग्लिश में आप दे सकते हैं, आपकी चॉइस है, ठीक है। इसके बाद और जो मिनिमम कट ऑफ रखी गई है, कम से कम इतने मार्क्स आपको प्राप्त करने हैं, जैसे अनरिजर्व के लिए थर्टी फाइव मार्क्स, ठीक है, यू आर के लिए, और जो E W S, S C, S T, O B C के लिए थर्टी मार्क्स क्वालिफाइंग मार्क्स हैं, ठीक है, क्वालिफाइंग मार्क्स हैं ये, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट और ई एस एम के लिए, एक्स सर्विसमैन के लिए ट्वेंटी फाइव मार्क्स है इसके में, ठीक है। तो इसके बाद हम जाते हैं और भर कहाँ सकते हैं, admission certificate P and M E उसमें फिजिकल के लिए होगा जब आप वो करते हैं, ठीक है। इसके बाद इसके बाद आता है टाइप्स ऑफ जो है मल्टीप्लिकेशन, आपको भरना कैसे है वो फॉर्म हम आपको दिखाते हैं, ठीक है। फॉर्म कैसे फिलअप करना है, तो सबसे पहले producer of the filling the online application form, ठीक है। online application फॉर्म के प्रोसेस क्या है वो बताते हैं। तो वन टाइम रजिस्ट्रेशन है, सबसे पहले साइट में जाओगे, ठीक है, Ssc की, ठीक है, और फिल अप साइन जो हम लिंक दे देंगे Ssc की साइट का, तो आप वहाँ से भर सकते हैं, ठीक है। Filling online application form examination, ठीक है। पार्ट वन क्या होगा, ओ टी आर होगा, यानी कि वन टाइम रजिस्ट्रेशन। सब जानते हैं कैसे भरा जाता है one time registration. Email ID valid चाहिए, मोबाइल नंबर और Aadhaar card, ID number Aadhaar card में, ठीक है, सबके पास होता है ये। और टेंथ जो है मैट्रिकुलेशन का इंफॉर्मेशन भरनी पड़ती है टोटल, उसका जो बोर्ड का रिजल्ट, रोल नंबर है वगैरह भरना पड़ता है। जो फोटो का साइज होगा बीस के बी से पचास के बी होगा, जे पी जी फॉर्मेट होगा और फोर पॉइंट थ्री सेंटीमीटर विड्थ और फोर पॉइंट फाइव सेंटीमीटर हाइट से होती है, बना लेना है, ठीक है। बन जाती है आराम से। सिग्नेचर का जो होगा दस से बीस के बी होगा और डायमेंशन ऑफ जो सिग्नेचर है और फोर एम एम विड्थ और two M M width application for eligible signature will be rejected, यानी कि अगर आप गलत सिग्नेचर करते हैं या मतलब वो नहीं आता तो वो रिजेक्ट हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद वन टाइम रजिस्ट्रेशन हो जाने के बाद इसमें होगा जो हम बता रहे हैं H T P P S slash slash हो गया, S S C dot N I C dot in में होगा, ठीक है। उसके बाद बेसिक डिटेल भरनी पड़ेगी, एडिशनल और filling up registration form please, ठीक है, स्टेप बाय स्टेप ये स्टेप आपको पूरे करने पड़ेंगे, ठीक है। इसमें आपको कोई भी दिक्कत आती है तो यहाँ देख सकते हैं जो स्क्रीनशॉट में ले चलते हैं। स्क्रीनशॉट में स्क्रीनशॉट में ये आता है बेसिक डिटेल्स जो भरनी होंगी। Do you have Aadhaar card, इसमें यस करना पड़ेगा, आपके पास है तो है, नहीं है तो नहीं है, ठीक है। आधार नंबर भरना पड़ेगा, verify Aadhaar number, type of ID क्या है, आधार कार्ड है, और आईडी नंबर, नेम, ठीक है, क्या क्या है, ऐसे भर सकते हैं। वेरीफाई सिंपल नेम, जैसे नाम हो गया अपना, और एक बार वेरीफाई करना पड़ेगा एक बार, ठीक है। Have you change name, no name change, ठीक है, फादर्स नेम, ऐसे भरना पड़ेगा, ठीक है। कॉमन चीज़ें हैं, कॉमन चीज़ें भर सकते हैं आप। इसके बाद ये आता है, इसमें कहीं भी परेशानी हो तो सेव एंड नेक्स्ट ज़रूर करें, पहले सेव फिर नेक्स्ट, ओके, ध्यान रखें। और वैलिड ईमेल आईडी भी डाल दें, ठीक है। एडिशनल जो कंडक्ट कॉन्टैक्ट डिटेल है क्या है, ई डब्ल्यू एस वाला E W S, O B C, O B C, S T, S T जो भी है वो अपनी कैटेगरी भरेगा, ठीक है। जब सर्टिफिकेट हो तभी आप भर सकते हैं या भरें, ठीक है, खाली मत भर दें। इसके बाद ये है, इसके बाद सेव नेक्स्ट, इसके बाद फ़ोटो अपलोड, फ़ोटो का डायमेंशन मैंने बता दिया, ये आसानी से समझा सकता है, ठीक है। बीस से पचास के बी के बीच में आप भर सकते हो आसानी से, ठीक है। सेव एंड नेक्स्ट और I agree में क्लिक करके, ठीक है, फाइनल सबमिट आप कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद part two online application form है, ठीक है, ओ टी आर है वो तो कौन जो है, ठीक है। इसके बाद जो है हमारा रजिस्ट्रेशन नंबर एंड पासवर्ड हमें मिल जाएगा सिस्टम से, उसी के थ्रू हम लॉगिन करके ओ टी ऑनलाइन जो सेकंड फॉर्म भर सकते हैं। सेकंड में क्या है, वेरीफाई करेगा, please verify carefully will the, इसको आर करेक्शन भी कर सकते हैं, तो देख लेना कि सही भरा है नहीं भरा है या कोई गलती तो नहीं हुई है, क्योंकि बाद में सुधारी नहीं जा सकती है। दिखा देगा, ठीक है, सारी चीज़ें दिखा देगा। इसमें आपको कहीं भी दिक्कत आती है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं और आपकी फ़ोटो भी शो करेगा और फाइनली सबमिट हो जाएगा। प्रीव्यू करके आप यहाँ से सबमिट कर सकते हैं, ठीक है। तो गाइज कैसा लगा और हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ, ठीक है। और जो कोड हैं एसेंशियल क्वालिफिकेशन कोड आप यहाँ से डाल सकते हैं, तो ज़रूर बताएँ कमेंट बॉक्स में कि कैसा लगा, और कभी कोई परेशानी हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, हम ज़रूर आपका उत्तर देंगे। Thank you. और हमारे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, अपने दोस्तों तक ज़रूर पहुँचाएँ। धन्यवाद।